अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके लिए नई रेसिपी लेके आई हूँ, Shami kabab, mutton Shami kabab. तो मैं बताती हूँ आपको Mutton Shami kabab कैसे बनते हैं। आधा केजी मटन है कीमा बारीक, जिसे मैं बारीक करवा के लाई थी। ढाई सौ ग्राम दाल है चने की, पंद्रह मिनट पहले भिगो दी थी मैंने। एक छोटा साइज का प्याज काट कर डालेंगे, एक अदरक का टुकड़ा डालेंगे, दस बारह लहसुन की कलियां, खड़े सारे मसाले डालेंगे, ड्राई मसाला डलेगा, मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, नमक स्वाद अनुसार। अब आगे मैं बताती हूँ आपको किस तरीके से बनाते हैं। ये मैंने मटन डाल दिया, इसमें दाल डाल दी है। अभी छोटा साइज का जो प्याज है ना, वो काट के हमें कीमे के अंदर डालना है। मटन हमें ज़्यादा लेना होगा Shami kabab में, दाल हमें कम लेनी होगी। जैसे मैंने आधा किलो मटन लिया है तो ढाई सौ ग्राम दाल ली है। आपको इस तरीके से काटना है, प्याज, लहसुन, अदरक, इसके डाल देना कीमे के अंदर सारा कुछ। खड़े मसाले आपको ये लेने थोड़े थोड़े। ये दो मैंने छोटी इलायची ली है, दो बड़ी इलायची ली है, थोड़ा ज़ीरा लिया, एक फूल लिया, चार पांच लौंगे लिए हैं, गोल मिर्च ली है, दालचीनी, ये तेज़ पत्ती है दो तीन। ये भी सारा हमें कीमे के अंदर डाल देना है, ठीक है। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच मिर्च पाउडर, नमक स्वाद अनुसार। पानी हमें थोड़ा डालना है क्योंकि हमने दाल भिगो दी थी, कीमा हमारा है बारीक, बस इतना पानी डालना है। अगर हम ज़्यादा पानी डाल देंगे तो कीमा हमारा पतला हो जाएगा, कबाब हमारे बन नहीं पाएंगे। अच्छे से इसको मिक्स कर देते हैं, बस इतना ही पानी रखना है। पाँच सीटी के लिए हमें गैस पे रख देना है। पाँच सीटी के बाद फिर हमारा ये कीमा गल जाता है। फिर आगे बताती हूँ मैं आपको कबाब गोल कैसे तरीके से बनते हैं, ठीक है। जब तक हमारा कीमा पक रहा है तब तक हम इसके लिए अंदर के अंदर डालने के लिए बड़ा साइज का प्याज काट लेते हैं। अदरक का टुकड़ा है ये एक काटना है, चार पांच हरी मिर्चें हैं ये, दो तीन मैंने तीखी मिर्च ली है, हरा धनिया काटना है। ये सब मैं काट के आपको बताती हूँ अभी।
अब हम बंद कर देते हैं गैस। अब खोल कर देखते हैं कि हमारा कीमा हो गया है रेडी। तो आप देख सकते हैं कीमा हमारा गल गया है अच्छे से। ये देखें भी गल गई है, कीमा भी गल गया है। अब हम इसको ठंडा करके मिक्सी में पीस लेते हैं। मिर्च ऐसी काटनी बारीक बारीक, हरा धनिया काटना है, अदरक ऐसी बारीक काटनी है। कीमा देखो मैंने ऐसे मिक्सी से सारा पीस लिया है, ऐसे ही पीसना होगा आपको। सब इसमें मिक्स कर देती हूँ। प्याज भी ऐसी काटनी है आपको बारीक। इसका पानी निचोड़ के इस तरीके से प्याज भी डाल देनी है। ये एक अंडा मैंने तोड़ लिया है, इसका मुझे आधा डालना होगा कबाबों के अंदर। इस तरीके से आपको डालना होगा अंडा। आधा डाल दिया, आधा मैंने रोक लिया है। मिक्स कर देना अच्छे से इसको। देख सकते हैं आप अच्छे से सारा मिक्स हो गया। अब इसको हम गोल गोल बनाकर फ्राई करते हैं। आपको इस तरीके से बनाना है। ऐसे सारे कबाब बना लेने हैं। तो देख सकते हैं आप सारे कबाब ऐसे हमें गोल कर लेना है। अब मैं करती हूँ फ्राई। ये सारे कबाब अच्छे से फ्राई हो गए। ऐसे ही आपको फ्राई करना होगा, ठीक है। हमारे Shami kabab हो गए हैं रेडी। अब मिलती है आपको मैं अगली रेसिपी के साथ, नई वीडियो लेकर आऊँगी, नई रेसिपी। अल्लाह हाफिज़। लाइक करिए, शेयर किए, सब्सक्राइब किए। अस्सलाम वालेकुम।